हेलो स्टूडेंट्स, आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत है College Knowledge Chemistry Classes में। इस वीडियो लेक्चर में हम रिजिड Rotator के बारे में देखेंगे, quantum chemistry का। इस वीडियो लेक्चर में हम पूरे डिटेल में समझेंगे रिजिड Rotator होता क्या है। बेसिकली इसका Classical Model को इस वीडियो लेक्चर में हम क्लियर करने वाले हैं। अगले वीडियो लेक्चर में हम इसका quantum mechanical wave equations को देखेंगे। तो आज का हमारा जो मेन फोकस है वो रिजिड Rotator का बेसिक प्रिंसिपल्स पे है, जिसमें हम उसको एनर्जी को भी देखेंगे, है ना, काइनेटिक एनर्जी को, और डिटेल में इस वीडियो लेक्चर में समझने वाले हैं। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं रिजिड Rotator के बारे में। सबसे पहले समझते हैं रिजिड Rotator होता क्या चीज़ है। The term rigid rotator refers to a mechanical model that is used to explain rotating system. तो रिजिड Rotator जो मैकेनिकल जो मॉडल है, इसका यूज़ किया, किस लिए किया जाता है, तो कोई भी रोटेटिंग सिस्टम है, जैसे कि अगर दो एच टू का मॉलिक्यूल ले लिया जाए, है ना, तो एच मॉलिक्यूल और एच मॉलिक्यूल के बीच में एक बॉन्ड होगा। तो ये बॉन्ड के एक सेंटर ऑफ पॉइंट से ये क्या करेगा, रोटेट करेगा, कोई किसी भी डायरेक्शन पे ये जो मॉलिक्यूल है ये रोटेट करेगा। तो ऐसे ही कोई भी सिस्टम जो रोटेटिंग सिस्टम है, जो रोटेट करता है, उसके लिए हम सिंपल एक बेसिक प्रिंसिपल मॉडल बनाए हैं, मैकेनिकल मॉडल, जिसको बोलते हैं रिजिड Rotator. तो याद रखना है आपको किसके लिए यूज़ किया जाता है, तो रोटेटिंग सिस्टम के लिए। कोई भी Chemistry के अगर पॉइंट ऑफ व्यू से बोलें तो किसी भी बॉन्ड के अक्रॉस जो रोटेट हो रहा है, है ना, एक सेंटर ऑफ पॉइंट लेकर के हम रोटेट करते हैं, उसको और डिटेल में समझेंगे। ये special case over here is that linear rigid rotator which consist of a two point masses located at a fixed distance from their center of mass. तो ये एक स्पेशल केस फॉर्म के बताऊं होता क्या है, इसमें एक रिजिड Rotator हम एज्यूम कर रहे हैं, उसमें होता क्या है, consist of a two point masses. जैसे यहाँ पर दो एच मॉलिक्यूल है तो एक एक एच मॉलिक्यूल को क्या माना जा रहा है, एक पॉइंट मास मान लिया जा रहा है जो लोकेटेड एट फिक्स डिस्टेंस। देखो इन दोनों के बीच का एक डिस्टेंस है आर, इनके बीच का डिस्टेंस क्या है, आर के बीच ये फिक्स लोकेटेड है। बट इसमें हम एक चीज़ और कंसीडर करते हैं, जैसे ये एच मॉलिक्यूल है एक, ये दूसरा एच मॉलिक्यूल है, इसके बीच एक सेंटर ऑफ पॉइंट होगा, सेंटर ऑफ मास जिसको बोल रहे हैं, मतलब मिडिल पॉइंट पे, है ना, सेंटर ऑफ मास यहाँ पे जैसे लिखा है, सेंटर ऑफ मास होगा, मतलब यहाँ पर ही इसका ग्रेविटी होगा, ठीक है। तो यहाँ से सेंटर ऑफ मास लेकर के एक डिस्टेंस मान लो are to है, इधर का डिस्टेंस कितना है आर वन है, और ओवरऑल डिस्टेंस यहाँ से लेकर के यहाँ तक का डिस्टेंस are है। तो इस टाइप का अगर मॉडल है जहाँ पर एक सेंटर ऑफ मास पॉइंट मिले हमें और उसके आसपास अगल बगल में दो पॉइंट मास हो, उसके बीच एक फिक्स डिस्टेंस पे वो लोकेटेड हो, तो इस टाइप के अगर सिस्टम की बात हम करते हैं इसको रोटेटिंग सिस्टम बोलते हैं। और इसके लिए हम रिजिड Rotator जो कॉन्सेप्ट है, मैकेनिकल मॉडल है, उसका हम यूज़ करते हैं, ठीक है। यहाँ पर रिजिड वर्ड जो यूज़ किया गया है, रिजिड वर्ड यूज़ करने के पीछे रीज़न यही है कि इनके बीच का डिस्टेंस, क्या इनके बीच का डिस्टेंस फिक्स होता है, ये याद रखेंगे। दो पॉइंट मास के बीच का डिस्टेंस अगर फिक्स हो, उसके बाद वो एक सेंटर ऑफ मास एक सेंटर पॉइंट से अगर रोटेट होता हो तो इसका डिस्टेंस तो चेंज होने वाला है नहीं, क्योंकि रोटेट हो रहा है ना, डिस्टेंस पे कोई चेंजेस नहीं होगा, इसलिए वर्ड यूज किया जाता है रिजिड, और Rotator मतलब जो रोटेट करे। क्लियर? तो इस पॉइंट को याद रखेंगे, सेंटर ऑफ मास पॉइंट को भी याद रखेंगे। The fix distance between the two masses and the value of the masses are the only characteristics of the rigid model. तो रिजिड जो Rotator है, जो मैकेनिकल मॉडल है, इसका मेन पॉइंट क्या है, इसके टू मासेस होता है, उसके बीच के डिस्टेंस में जैसे जैसे भी बोला कि फिक्स डिस्टेंस, जो डिस्टेंस होगा वो क्या होगा, फिक्स होगा, और जो वैल्यू ऑफ मास, मास कितने, उसका कितना वेट है उस पर डिपेंड करता है मेनली ये टू कैरेक्टरिस्टिक्स है इसका रिजिड मॉडल का, ठीक है। तो ये बेसिक पॉइंट हो गया। अब हम चलते हैं rigid rotator in quantum mechanics, उसको और डिटेल में देखते हैं जो मैंने ऊपर में एक्सप्लेन किया है। तो डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल्स, डाई एटॉमिक मतलब दो एटम होना चाहिए, जैसे मैंने एच टू बोला, डाई एटॉमिक है, है ना, क्योंकि इसमें दो एच के मॉलिक्यूल्स हैं। रोटेटिंग अबाउट एन एक्सिस, किसके अबाउट रोटेट कर रहे हैं, axis perpendicular to the internuclear axis. अब देखो ये एच है, ये दो मॉलिक्यूल है, तो एक क्या लिखा है, rotating about an axis perpendicular to the internuclear distance. अब इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस क्या है, तो दो हाइड्रोजन मॉलिक्यूल हैं, दोनों के बीच में एक न्यूक्लियस है, तीन न्यूक्लियस के बीच के डिस्टेंस को बोलते हैं इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस। के बीच से एक पॉइंट खींचा जाएगा परपेंडिकुलर, देखो ये परपेंडिकुलर पॉइंट है, passing through the centre of gravity, जो मैंने बोला सेंटर ऑफ मास, दोनों पॉइंट के बीच में एक ऐसा पॉइंट होता है जहां पर ग्रेविटी दोनों साइड सेम होता है, दोनों साइड मास सेम होता है, उसको बोलते हैं सेंटर ऑफ ग्रेविटी पॉइंट या फिर centre of mass point of the molecule can be considered as a linear rigid rotator. तो ऐसा कोई एक डायटोमिक मॉलिक्यूल्स होगा जिसके बीच में इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस होगा, फिर परपेंडिकुलर अगर लाइन खींचेंगे तो एक सेंटर ऑफ ग्रेविटी पॉइंट मिलेगा। इस टाइप के अगर हमें सिस्टम में इस, ये सब कैरेक्टरिस्टिक्स फुलफिल कर रहा है तो इसको हम बोलते हैं लीनियर Rigid Rotator मॉडल। अभी मेनली याद रखना है, मैं डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल्स की बात कर रहे हैं। Over here it is assume that the internuclear distance does not change during the rotation. मैं वही चीज बोला, रिजिड का मीनिंग ही क्या हो रहा है कि इंटरन्यूक्लियर जो डिस्टेंस है, जो बॉन्ड लेंथ है इन दोनों के बीच का, वो चेंज नहीं होता है ड्यूरिंग रोटेशन। रोटेशन के दौरान ये कोई भी चेंजेस इसमें नहीं होता है, इसलिए इसका बोला जाता है Rigid Rotator. तो अब समझ में आ गया होगा Chemistry में ऐसा बहुत सारे हमारे पास डायटोमिक मॉलिक्यूल्स हैं, है ना, इनके बीच क्या होता है, रोटेशन होते रहता है। जब हम एनर्जी देते हैं तो डायटोमिक मॉलिक्यूल्स के बीच में रोटेशन होता है, तो रोटेशन होने की वजह से उसको रोटेट करता है, इसलिए उसे Rotator के जैसे हम लोग कंसीडर करके एक मॉडल दिया गया है Rigid Rotator का, जो मैकेनिकल मॉडल है, और ये सभी डायटोमिक मॉलिक्यूल्स पे लागू होता है जहां पर centre of mass centre of gravity होना चाहिए, ठीक है। और इसमें पॉइंट आप याद रखेंगे, रिजिड का मतलब मैं एक बार फिर से बता देता हूँ, assume that the internuclear distance does not change during rotation. Rotation के दौरान जो इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस वो चेंज नहीं होता है। एक मॉडल देख लेते हैं यहाँ पर डायग्राम के फॉर्म में। ये देखो एम वन मास है, ये एम टू मास है, दो मॉलिक्यूल अलग अलग मास के, या फिर सेम मास भी हो सकते हैं, दोनों मॉलिक्यूल सेम हो सकते हैं और डिफरेंट भी हो सकते हैं। सेंटर ऑफ मास यहाँ पे ये इस पॉइंट पे ऐसा दिखाया जा रहा है कि सेंटर ऑफ मास पॉइंट है, है ना। सेंटर ऑफ मास है मतलब यहीं पर ग्रेविटी, सेंटर ऑफ ग्रेविटी दोनों साइड सेम होगा। देखो इधर का डिस्टेंस है are to, इधर का डिस्टेंस है आर वन, यहाँ कैपिटल आर लिखा है, टोटल डिस्टेंस को मैं क्या लिखूंगा, स्मॉल are, ठीक है। तो ये हो गया, आप इस टाइप से रोटेशन हो रहा है, इन जो मैंने एक्सप्लेन किया उस जनरल इसका मॉडल मैंने दिखा दिया, ठीक है। अब हम चलते हैं, इसका दो चीज हम कैलकुलेट करेंगे। <clears throat> उससे पहले समझते हैं कि Rigid Rotator मॉडल को पढ़ा क्यों जाता है, है ना, स्टडी क्यों किया जाता है। तो Rigid Rotator model is a quantum mechanics, in quantum mechanics use to predict the rotational energy. किसके लिए? Rotational energy associated with the diatomic molecules. तो किसी भी डायटोमिक मॉलिक्यूल्स का अगर हमें रोटेशनल एनर्जी चाहिए, क्या चाहिए? रोटेशनल एनर्जी। जैसे वाइब्रेशनल एनर्जी होता है, ट्रांसलेशनल एनर्जी होता है, वैसे जब रोटेशनल एनर्जी हमें चाहिए होता है किसी भी डायटोमिक मॉलिक्यूल्स का, तो हमें Rigid Rotator मॉडल को ही quantum mechanics में यूज करना पड़ता है। तो ये मेनली यही याद रखना है कि हमें क्या निकालना है, रोटेशनल एनर्जी। इससे पहले वाले वीडियो लेक्चर में मैंने बताया था कि जैसे कि particle in one dimensional box में मैंने ट्रांसलेशनल एनर्जी की बात किया है, तो ये हो गया है ना। उसके बाद इस वीडियो लेक्चर में हम क्या देख रहे हैं, रोटेशनल एनर्जी के बारे में। तो रोटेशनल एनर्जी के जहां कहीं भी यूज होगा, जैसे कि सिंपल हार्मोनिक ऑस्किलेटर वाले वीडियो लेक्चर में मैंने क्या बताया है, वाइब्रेशनल एनर्जी के बारे में। तो जो सिंपल हार्मोनिक ऑस्किलेटर का जो मॉडल है वो वाइब्रेशनल मोड को दिखाता है, वैसे सेम Rigid Rotator, Rotator जो मॉडल है वो किसको दिखाता है, रोटेशनल एनर्जी कैलकुलेट करने का मॉडल है। ठीक है, तो ये क्लियर हो गया आप लोगों को। अब देख लेते हैं हम, अब हम इसको कैलकुलेट करते हैं थोड़ा बेसिक्स को, इसका बेसिक प्रिंसिपल्स को। इसमें सबसे पहले तो सेंटर ऑफ मास फ्रेम को हम कंसीडर करना पड़ता है। तो हमें क्या करना पड़ता है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना होता है। देख लेते हैं, here we have consider only two only rotation of the two masses. दो मास, दो पॉइंट मासेस के बीच के रोटेशन हम कैलकुलेट कर रहे हैं, जैसे एम वन और एम टू मैंने बताया। About their centre of mass, centre of mass वही चीज जो ऊपर मैंने बता दिया। ठीक है, अब देखते हैं मोमेंट ऑफ इनर्शिया। सबसे पहले हमें क्या निकालना है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया। जैसे कि हम मोमेंट ऑफ इनर्शिया को जानते हैं, I is equal to होता है एम आर स्क्वायर। ये होता है फिजिक्स में मोमेंट ऑफ इनर्शिया। जब एम क्या है, मास है, और आर क्या है आपका, inter nuclear distance, inter nuclear distance जो मैंने ऊपर में बता दिया है, है ना, आर। और अब हमें, अब यहाँ पे सिंगल रहता तब तो ये था, है ना, लेकिन जब दो है हमारे पास तो क्या करेंगे उसको, एम वन आर वन का square, M two R two का स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि दो पॉइंट मासेज है हमारे पास। क्लियर है आपको? अभी मैंने देखा ना आपका दो मॉलिक्यूल दिखाए हम लोग ऐसा करके, एक का मास एम वन, एक का मास एम टू, यहाँ से यहाँ सेंटर ऑफ मास है इसका, इधर को मैंने बोला are to, इधर को बोला मैंने आर वन, और टोटल डिस्टेंस कितना बोला आर। ठीक है, तो एम वन आर वन अलग अलग दोनों के लिए यहाँ पर डिवाइड कर दिए गए दोनों मास के लिए, तो ये हो गया मोमेंट ऑफ इनर्शिया। ठीक है, अब हम इसको क्या करते हैं, थोड़ा सॉल्व करते हैं। कंसीडर, जैसे कि हमें पता है, कंसीडर करते हैं कि M one R one is equal to क्या है, एम टू are to. अगर दोनों पॉइंट मासेस सेम हो, जैसे एच टू मॉलिक्यूल के केस में ले रहे हैं हम लोग, है ना, हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल है, हाइड्रोजन का एटम है या फिर जो भी, तो उसमें क्या हो रहा है, दोनों का मास सेम होगा, तो M one R one distance भी सेम होगा। तो ऐसा कंसीडर करते हैं, ऐसा सिस्टम लेते हैं जिसका M one R one is equal to M two R two है। तब के केस में क्या होगा, अब हम देख लेते हैं, क्योंकि जैसे कि हम जान रहे हैं कि R one plus R two is equal to क्या है, आर। यहाँ पे देख रहे हो R one सिस्टम को देखो, यहाँ पर से यहाँ तक का डिस्टेंस अगर आर है तो आर किसके इक्वल होगा, R one plus R two के इक्वल होगा। तो यहाँ से मैं क्या करता हूँ, are to value निकालता हूँ। Are two is equal to क्या लिखेंगे, R minus R one. Clear. तब इस are to का वैल्यू को इक्वेशन वन, इक्वेशन वन में मैं पुट कर देता हूँ ऊपर में, है ना। तो एम वन आर वन, तो ऐसी एम टू are to की जगह मैं क्या रखूंगा, आर माइनस आर वन. अलग अलग सेपरेट कर लेता हूँ, M two R minus M two R one. Clear है यहाँ तक। अब ये करने के बाद अब देखते हैं इसको क्या करेंगे। देखो इधर क्या है, एम वन आर वन, तो एम वन आर वन को आर वन आर वन को एक साइड ले जाता हूँ, है ना। तो एम वन आर वन इधर से देखो ये वाला टर्म इधर आके क्या हो जाएगा, plus M two R one is equal to M two R हो जाएगा। क्लियर। तो एम वन किसको लूँ, आर वन कॉमन ले लेता हूँ, तो M one plus M two is equal to क्या हो जाएगा, एम टू आर। तो यहाँ से R one is equal to क्या हो जाएगा, एम टू आर हो जाएगा और M one plus M two हो जाएगा। Clear. R one is equal to हमने निकाल लिया। अगर सेम इसी इक्वेशन नंबर फर्स्ट में ही हम इस बार क्या करें, इसके जगह, इसके जगह आर वन निकाल लूं और R minus R two put करूं। आर वन का वैल्यू इक्वेशन नंबर वन में मैं पुट करूं, है ना, जैसे मैंने are to का वैल्यू पुट किया था पहले वाले केस में, इसमें क्या करना है, आर वन करेंगे तो पूरा आप सेम सॉल्व करने पे आपको क्या मिलेगा, R two is equal to आपको मिल जाएगा एम वन आर और M one plus M two. Simple है, आपको सिंपल से पुट कर देना है। जैसे मैंने पहले एक्सप्रेशन में क्या किया है, are to की जगह पुट किया है, आपको सेम क्या करना है, आर वन की जगह पुट कर देना है। फिर आपको are to के फॉर्म में इक्वेशन निकल जाएगा, जो निकलेगा M one R M one plus M two. Clear है यहाँ तक। अब हम इसका आगे का देखते हैं। हमारा जो आता है फर्स्ट इक्वेशन, ये वाला मान लेते इक्वेशन नंबर सेकंड, इस वाले इक्वेशन में हमें पुट करना है आर वन और are to का वैल्यू को जो हमने कैलकुलेट किया, ठीक है। हम उसको पुट कर देते हैं। मोमेंट ऑफ इनर्शिया में लिखते हैं I is equal to हमारा क्या है, एम वन आर वन की स्क्वायर है और एम टू are to का स्क्वायर है। अब इसमें आर वन और are to का वैल्यू मैं पुट कर रहा हूँ जो हमने ऊपर में फाइंड किया, ठीक है। तो एम वन आर वन मैंने क्या निकाला है, देखो यहाँ पर ये वाला वैल्यू है, ये वाला वैल्यू है, तो आपको क्या लिखना है इसमें, कलर चेंज कर लेते हैं। एम वन आर वन की जगह मैंने क्या लिखूंगा, एम टू आर और M one plus M two. Same M two की जगह एम टू और are to की जगह क्या लिखूंगा, एम वन आर रहेगा और M one plus M two का होल स्क्वायर, इसमें भी होल स्क्वायर रहेगा ना क्योंकि आर का स्क्वायर है। अब देख लेते हैं, अलग अलग लिखते हैं। एम वन अगर इसको सेपरेट कर दें तो क्या होगा, एम टू का स्क्वायर होगा और आर का स्क्वायर होगा, और क्या होगा इधर M one plus M two का होल स्क्वायर, ऐसा ही होगा, प्लस उसके बाद अगला पॉइंट है जो हमारा क्या है, एम टू, इधर क्या हो जाएगा, एम वन का स्क्वायर, are का स्क्वायर और M one plus M two का स्क्वायर। क्लियर। अब यहाँ पे देखो दोनों में नीचे में क्या है, M one plus M two का स्क्वायर कॉमन ले लेते हैं, मतलब M one plus M two का ये स्क्वायर हो गया। ऊपर में क्या बचेगा, तो लिखते हैं सीधा, है ना, क्या बचेगा, एम वन एम टू का स्क्वायर और आर का स्क्वायर, फिर इधर बचेगा एम टू एम वन का स्क्वायर और आर का स्क्वायर, इतना बचा। अब इसमें हमें क्या करना है, कॉमन निकाल लेना है। क्या कॉमन निकालेंगे, तो इसमें कॉमन निकालेंगे एम वन और क्या निकालेंगे एम टू ऊपर में ना, तो बचेगा क्या, और क्या निकालेंगे, आर स्क्वायर भी निकालेंगे। M one M two R square common निकालेंगे तो इधर क्या बचेगा, ओनली एम टू, और इसमें क्या बचेगा, ओनली एम वन, और नीचे में क्या है हमारा M one plus M two का होल स्क्वायर। क्लियर है? तो इसको हम क्या लिख सकते हैं ऊपर को, और इसको मान लो M one plus M two लिख दूँ, तो नीचे में क्या है हमारे पास M one plus M two का होल स्क्वायर है, और इधर ये तो ब्रैकेट हो गया, कॉमन निकला है, इधर क्या बचा है बाहर में क्या है एम वन एम टू और आर का स्क्वायर। तो देखो एक M one plus M two और एक M one plus M two cut जाएगा, तो बचेगा क्या, कुछ नहीं बचा। ऊपर में क्या बचा है एम वन एम टू और नीचे में क्या बचा है एक M one plus M two, इतना बचा, और क्या ऊपर में आर का स्क्वायर। क्लियर है? तो moment of inertia is equal to इतना निकला, moment of inertia is equal to इतना निकला। तो इसी M one plus M two को हम क्या करते हैं यहाँ पर, M one plus M two को थोड़ा हम और सिंप्लीफाई में लिख देते हैं, तो I is equal to mu R का स्क्वायर। तो म्यू इज इक्वल टू क्या लिखते हैं, है ना, क्या हो जाए म्यू आर का स्क्वायर। तो जहाँ पे म्यू इज इक्वल टू क्या है आपका moment of inertia, sorry reduce mass बोलते हैं, M one plus M two. Clear? तो यहाँ पे मैं फाइनल लिख देता हूँ, तो I moment of inertia is equal to क्या निकला, म्यू आर का स्क्वायर, जहाँ पे म्यू को क्या बोलते हैं हम लोग, रिड्यूस्ड मास, क्या बोलते हैं, रिड्यूस्ड मास। क्लियर है? और reduced mass is equal to mu is equal to मैंने बता ही दिया एम वन एम टू और M one plus M two, ये हो गया रिड्यूस्ड मास। ठीक है, तो ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया, तो ये एक एक्सप्रेशन हो गया मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालने के लिए। अब हम सेकंड एक्सप्रेशन में चलते हैं। मोमेंट ऑफ इनर्शिया का यूज करके हमें क्या निकालना पड़ेगा, हमें निकालना पड़ेगा काइनेटिक एनर्जी। ठीक है, क्या निकालेंगे, काइनेटिक एनर्जी। तो देखो the classical kinetic energy is given by, simple सी बात है आपको क्लासिक देखते हैं। देखो सबसे पहले हमने क्या निकाला, मोमेंट ऑफ इनर्शिया हमने निकाल लिया। दो मास के बीच में रोटेशन हो रहा था, एक मोमेंट ऑफ इनर्शिया जनरेट हो जाता है। क्लियर? अब इसी मोमेंट ऑफ इनर्शिया की यूज करना है हमें, हमें क्या निकालना है, हमें काइनेटिक एनर्जी फाइंड करना है। तो सिंपल सी बात है, द क्लासिकल काइनेटिक एनर्जी, देखो क्लासिकल काइनेटिक एनर्जी क्या होता है, one by two M V square, kinetic energy मतलब के, ठीक है।
तो होता यह है कि देखो एक चीज़ और याद रखेंगे हम, यहाँ पर टोटल एनर्जी हमें कैलकुलेट करना है, अभी मैं बताऊंगा, ठीक है। काइनेटिक एनर्जी क्लियर है, ये one by two M V square. But होता क्या है देखो, ये नॉर्मल अगर लीनियर मोशन करे तब के केस में one by two M V square होता है, वी क्या है, वेलोसिटी है, है ना। लेकिन यहाँ पर हो क्या रहा है, वो रोटेट कर रहा है, तो एंगुलर वेलोसिटी का यहाँ पर कॉन्सेप्ट आएगा, क्योंकि वो पार्टिकल क्या कर रहा है, रोटेट कर रहा है, तो हम एंगुलर वेलोसिटी को देखेंगे, हम लीनियर वेलोसिटी को नहीं देखेंगे। तो उसी को हम लीनियर वेलोसिटी को क्या करने वाले हैं, एंगुलर वेलोसिटी में चेंज करने वाले हैं। तो if the लिखा है, if the particle is rotating about in fixed point at radius R with frequency mu, frequency V बोलो या म्यू बोलो, है ना, ऑफ यूनिट क्या है, सेकंड इनवर्स या फिर hertz, the velocity of the particle is given by. तो हमारा जो v है one by two M V square का v की है मान लो, वो क्या था, वो, वो लीनियर वेलोसिटी है। क्या है, लीनियर वेलोसिटी। बट हमें चाहिए क्या, क्योंकि मॉलिक्यूल तो रोटेट कर रहा है हमारा, तो हमें चाहिए एंगुलर वेलोसिटी, जिसको बोलते हैं ओमेगा। ओमेगा क्या है हमारा, एंगुलर वेलोसिटी। तो हमें चाहिए एंगुलर वेलोसिटी। तो लीनियर वेलोसिटी और एंगुलर वेलोसिटी के बीच में एक रिलेशन है, देखो यहाँ पर ये, तो ये होता है टू पाई म्यू आर या टू पाई आर म्यू, और जो आपका मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, जो ये है हमारा, देखो याद रखना, ये हमारा क्या है, ये हमारा फ्रीक्वेंसी है, ये हमारा क्या है, फ्रीक्वेंसी है, ठीक है। ये हमारा क्या है, ये हमारा लीनियर वेलोसिटी है, लीनियर वेलोसिटी है। तो v is equal to क्या है, यहाँ पर टू पाई म्यू आर है, मैं बस म्यू को पहले लिखा हूँ, टू पाई म्यू आर है, और two pi mu is equal to होता है ओमेगा, ओमेगा मतलब एंगुलर वेलोसिटी। तो ओवरऑल क्या हो गया, linear velocity is equal to क्या हो गया, आर इंटू ओमेगा। ये क्या है हमारा एंगुलर वेलोसिटी, मैंने बता दिया, ठीक है। तो हम जहाँ पर लीनियर वेलोसिटी है उसके जगह हम क्या पुट करेंगे, आर और ओमेगा पुट कर देंगे, तो हमारा एंगुलर वेलोसिटी में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर उसी क्लासिकल काइनेटिक एनर्जी को यूज करके हम आपको Rigid Rotator के लिए एक काइनेटिक एनर्जी कैलकुलेट करने वाले हैं, ठीक है। यहाँ पे लिखा भी है W is equal to angular velocity, ये सब लिखा है। अब आते हैं, अब निकालते हैं हम लोग रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी। हम क्लासिकल काइनेटिक एनर्जी हम जानते हैं one by two M V square के बेस पे हम नॉर्मल समझते हैं। अब हमें निकालना है रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी, तो बिकम्स, अब देखो क्या होगा। तो सबसे पहले काइनेटिक एनर्जी की निकालते हैं, तो T is equal to T लिख लेते हैं, या फिर ई भी लिख सकते हैं, काइनेटिक एनर्जी है ना। T is equal to क्या लिखेंगे हम, one by two M V one का स्क्वायर, मैं बता रहा हूँ अभी वन बाई टू, दो मॉलिक्यूल है तो we to का स्क्वायर। अब we one और we to क्या है, लीनियर वेलोसिटी है, क्लियर। अब लीनियर वेलोसिटी को हमें किसमें कन्वर्ट करना है, एंगुलर वेलोसिटी में, तो हमें क्या लिखना पड़ेगा, आर ओमेगा उसके जगह। तो वन बाई टू, अच्छा एम वन और एम टू भी लिखना पड़ेगा, दो अलग अलग मास है ना, अभी ऊपर में हमने देखा एम वन और एम टू, तो एम वन are की जगह, वी की जगह मैं क्या रखूंगा, आर ओमेगा वन, मतलब आर वन ओमेगा वन का स्क्वायर। वन मिनट, ओमेगा वन नहीं लिखेंगे क्योंकि वेलोसिटी तो सेम रहेगा ना, वेलोसिटी की स्पीड तो सेम है, बस क्या लिखेंगे आर वन और ओमेगा का square plus one by two M two, फिर इसकी जगह पे लिखेंगे are to omega का स्क्वायर। क्लियर है? क्योंकि देखो आर वन और are to अलग अलग था, ऊपर में हमने देखा है दो अलग अलग हमने पॉइंट मास लिए थे, उसका डिस्टेंस आर वन और are to मैंने कंसीडर किया है, बट स्पीड तो दोनों के लिए सेम है ना, तो इसलिए ओमेगा रखते हैं, ओमेगा वन ओमेगा टू नहीं रखेंगे, ठीक है, इस पॉइंट को याद रखेंगे। अब इसको हम अलग अलग लिख लेते हैं, सॉल्व कर लेते हैं, one by two M one R one का स्क्वायर और ओमेगा का square, one by two M two R two का स्क्वायर और ओमेगा का स्क्वायर। इसमें हम कॉमन क्या लेंगे, वन बाई टू ले लेते हैं और हम ले लेते हैं ओमेगा का स्क्वायर को कॉमन ले लेते हैं क्योंकि दोनों में सेम है। बचेगा क्या, एम वन आर वन का स्क्वायर, इधर बचेगा एम टू are to का स्क्वायर, बचेगा ना यही। अब जानते हैं हम लोग, जैसे मोमेंट ऑफ इनर्शिया मैंने ऊपर बताया था, तो एम वन आर वन का square M two R two का स्क्वायर होता है मोमेंट ऑफ इनर्शिया। यहाँ पे मैं लिखूंगा one by two omega square, इतने का इज इक्वल टू मैं क्या लिख सकता हूँ, आई लिख सकता हूँ। क्लियर यहाँ तक आई लिख दिया मैंने यहाँ तक। अब मैं क्या करता हूँ, हमारा जो काइनेटिक एनर्जी है, टी लिख रहा हूँ ना काइनेटिक एनर्जी को, इसमें ऊपर नीचे में अगर आई को मल्टीप्लाई कर दूँ इस इक्वेशन में, जैसे ये तो यहाँ तक है, ऊपर में भी आई और नीचे में भी आई मल्टीप्लाई कर दिया, तो क्या हो जाएगा वन बाई टू ओमेगा का स्क्वायर, ऊपर में आई और आई, आई स्क्वायर हो गया, और नीचे में क्या बचा आई होगा ना, नीचे में क्या बचा है आई, इसको एक साथ लिखते हैं। देखो ऊपर में क्या बचा है, ऊपर में बचा है ओमेगा का स्क्वायर और आई का स्क्वायर, नीचे में है टू और आई। अब हम एक पॉइंट हमें याद रखना है, ठीक है, एंगुलर। अब आते हैं जैसे एंगुलर मोमेंटम, लीनियर मोमेंटम होता है, क्या होता है लीनियर मोमेंटम होता है P is equal to M V, ये हम जानते हैं लीनियर मोमेंटम। सेम वैसी जब एंगुलर वेलोसिटी, जब कोई मॉलिक्यूल रोटेट करता है, हम यहाँ पे रोटेशन की बात करें, हम लीनियर वेलोसिटी की बात नहीं कर रहे हैं, कि ट्रांसलेशनल एनर्जी की बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर हम रोटेशनल एनर्जी की बात कर रहे हैं, मतलब रोटेशन, रोटेशन वाले को देखना पड़ेगी मोमेंटम को, है ना। तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसके लिए होता है एंगुलर मोमेंटम, जैसे एंगुलर वेलोसिटी था वैसे यहाँ पर एंगुलर मोमेंटम वाला कॉन्सेप्ट को हमें ध्यान देना पड़ेगा। तो एंगुलर मोमेंटम को हम लिखते हैं एल से, ये होता है आपका आई ओमेगा। क्या होता है, आई ओमेगा। सेम देखिए इसे लीनियर मोमेंटम समझते हैं इसको। लीनियर मोमेंटम में क्या था, मास वाला फैक्टर, तो मास की जगह इसमें क्या है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया। और मोमेंट ऑफ इनर्शिया किस पे डिपेंड करता है, मास पे डिपेंड करता है, रिड्यूस मास पे डिपेंड करता है। क्लियर। दूसरा यहाँ पर v था जो कि था लीनियर वेलोसिटी, और हम क्या देख रहे हैं एंगुलर मोमेंटम, तो क्या देखेंगे एंगुलर वेलोसिटी, क्योंकि यहाँ पे ये रोटेट हो रहा है। तो I omega is equal to हम क्या पुट करेंगे, एल पुट करेंगे, जो कि है एंगुलर मोमेंटम, किस इक्वेशन में, इस वाले इक्वेशन में। तो हमारे पास जो टी क्या निकला है, देखो जो हमारे पास काइनेटिक एनर्जी क्या निकला, T is equal to omega square आई स्क्वायर है और इधर क्या है आपका है टू आई। तो omega I is equal to मतलब क्या लिख सकते हैं इसको, ओमेगा आई का whole square by two I. और omega I is equal to मैं क्या रख रहा हूँ, एल, तो एल का स्क्वायर और टू आई। क्या आ गया, तो kinetic energy T is equal to क्या आ गया, L by L square by two I, L square by two I, जहाँ पे एल क्या है एंगुलर मोमेंटम, आई क्या है मोमेंट ऑफ इनर्शिया। ये हो गया हमारा काइनेटिक एनर्जी। इसको क्या लिख रहे हैं, रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी, क्योंकि रोटेशनल की बात हम कर रहे हैं ना, रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी। क्लियर है यहाँ तक, रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी। अब हम आते हैं, जैसे कि हम जानते हैं हैमिल्टोनियन ऑपरेटर से, क्योंकि हमें फाइनली क्या करना है, हमें फाइनली सॉल्व करना है उसको हैमिल्टोनियन ऑपरेट, हैमिल्टोनियन जो ऑपरेटर होता है या फिर जो काइनेटिक क्या बोलते हैं टोटल एनर्जी ऑपरेटर बोलते हैं ना जिसको, हैमिल्टोनियन ऑपरेटर को क्या बोलते हैं, टोटल एनर्जी ऑपरेटर एच होता है, एच ऑपरेटर। तो इसको कैसे डिनोट करते हैं, kinetic energy plus potential energy. Potential energy को कैपिटल वी से दिखाते हैं, काइनेटिक एनर्जी को टी से दिखाते हैं। तो जैसे मैं बता दूं, अब हमने काइनेटिक एनर्जी तो कैलकुलेट कर लिया, T is equal to L square by two I, but हमें पोटेंशियल एनर्जी नहीं मिला है। क्या नहीं मिला है, पोटेंशियल एनर्जी, ठीक है। तो capital V is equal to zero. Reason ये है कि अगर कोई भी दो सिस्टम या दो मास एक फिक्स डिस्टेंस से ट्रेवल कर रहा है, फिक्स डिस्टेंस पे रोटेट हो रहा है, तो उसका पोटेंशियल एनर्जी क्या होता है, जीरो होता है। ये आपको लिखना होगा। क्या लिखना होगा कि कोई भी जो पॉइंट मास है अगर वो फिक्स डिस्टेंस से, कैसे लिखेंगे, where the since the distance between two particle is fixed, क्या लिखेंगे, since distance, distance between two particles, distance between two particle is fixed, क्या है, फिक्स्ड है। देन क्या होता है, देन आपको याद रखना है, then potential energy is zero. अब समझ में आ गया, since distance between the put two particle is fix, दो पार्टिकल के बीच अगर डिस्टेंस फिक्स हो तो ओनली काइनेटिक एनर्जी को देखा जाता है, उसमें पोटे-, पोटेंशियल एनर्जी जीरो हो जाता है। तो जो हैमिल्टोनियन ऑपरेटर है या फिर हैमिल-, जो हम kinetic energy operator, total energy operator जो देख रहे हैं, H is equal to T plus V होता है। तो टी इज इक्वल टू हमने निकाल L square by two I plus ये तो जीरो हो गया। तो जो हमारा टोटल एनर्जी है किसी भी सिस्टम का, रोटेटिंग सिस्टम का, Rigid Rotator का क्या आ गया, L square by two I आ गया। क्या आ गया? L square by two I आ गया। तो इसी एच हैमिल्टोनियन ऑपरेटर से हम क्या करने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, quantum मैकेनिकल वेव इक्वेशन जब हम फाइंड करेंगे ना, तो हम कहाँ से स्टार्ट करते हैं, जैसे हम जानते हैं कि एच साई ई साई से हम स्टार्ट करते हैं। तो हमें एच तो मिल गया, एच हमारे पास क्या है, L square by two I, clear. तो इसी इक्वेशन को यूज करेंगे हम और हम इसके बेस पे फिर quantum mechanical wave equation find करेंगे रिजिड रोटेटर मॉलिक्यूल के लिए। क्लियर है ये? तो एच हमने फाइंड कर लिया, इसी एच को यूज करेंगे एच साई ई साई के फॉर्म में, फिर पूरा सॉल्व करने वाले हैं। अब थोड़ा सा मैं एक पॉइंट और बता दूं एल के बारे में। एल मतलब आपका एंगुलर मोमेंटम, क्या है? एंगुलर मोमेंटम। तो एंगुलर मोमेंटम एल है यहाँ पर, मतलब यहाँ पर L X plus L Y plus L Z, सभी एक्सिस को भी दिखाना है यहाँ पर, है ना, किसको दिखाना है? सभी एक्सिस के फॉर्म में एंगुलर मोमेंटम कैलकुलेट करना है। तो मैं चाहूंगा कि आप एक, मैं अपना वीडियो लेक्चर अपलोड कर दिया हूँ एंगुलर मोमेंटम ऑपरेटर पे, एंगुलर मोमेंटम ऑपरेटर करके मैंने एक वीडियो लेक्चर अपलोड किया है, आप उसको देखेंगे तो आपको पूरा क्लियर हो जाएगा एंगुलर मोमेंटम ऑपरेटर के बारे में, ठीक है। तो उसी से हम यूज करेंगे पूरे इक्वेशंस को नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, quantum मैकेनिकल वेव इक्वेशन जब सॉल्व करेंगे तो, है ना, तो उसी में हम एंगुलर मोमेंटम के वहां पे मैंने पूरा सॉल्व करके रखा है एंगुलर मोमेंटम ऑपरेटर होता क्या चीज है, उसके, उसके, उसी का हम आगे का देखेंगे। इसलिए आप क्या करें, इस वीडियो लेक्चर के बाद एंगुलर मोमेंटम ऑपरेटर वाले वीडियो लेक्चर को जरूर देख लें, अगर देख चुके होंगे तो अच्छी बात है, है ना, तो आप याद रखेंगे। फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में मिलते हैं जिसमें हम सॉल्व करेंगे quantum mechanical wave equation for rigid rotator system के लिए, ठीक है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको समझ में आया होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में शेयर कर दें ताकि सब तक इजी वे में नोट्स पहुंच चुके। ठीक है, थैंक यू वीडियो को देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए थैंक यू।